देखो क्वेश्चन है in a 30 litres of a solution 90% is alcohol then how much water needs to be added to make it 80% यानी देखो, क्या हो रहा है क्वेश्चन में कि 30 लीटर सॉल्यूशन है, उसमें 90 परसेंट अल्कोहल है। तो इसमें हम सबसे पहले अज्यूम करते हैं कि जो 30 लीटर सॉल्यूशन है, उसमें से लेट एक्स लीटर्स ये हमारा अल्कोहल मिला हुआ है, ठीक है? हमने अज्यूम किया कि इस 30 लीटर्स में एक्स लीटर अल्कोहल है। तो सॉल्यूशन कितना है? 90 परसेंट यानी volume of alcohol upon total volume total volume is 30 into hundred ये आपको कितना गिवन है? 90 तो देखो यहाँ से क्या आ गया? यहाँ से मेरे पास ये कैंसिल हो जाएगा, या फिर डायरेक्टली x लिख देता हूँ मैं। 2700 डिवाइडेड बाय 100 क्रॉस मल्टीप्लाई किया। तो x कितना आ गया? 27 लीटर्स यानी मेरे पास अल्कोहल का वॉल्यूम कितना है इसमें? 27 लीटर्स अब क्या बोला है? How much water needs to be added to make it 80 percent ठीक है ना? कितना हमें पानी और मिलाना है कि वो 80 परसेंट हो जाए। तो हम ये फिर से ये अज्यूम करेंगे कि let y litres of water is added ठीक है ना? जो ऑलरेडी पानी था, उसमें हमने y लीटर वाटर और ऐड कर दिया। तो अब हमें अल्कोहल का परसेंट 80 परसेंट मिल रहा है। तो फिर से क्या लिखेंगे? वॉल्यूम ऑफ़ अल्कोहल वही चीज़ जो पहले लिख रहे थे upon total volume into hundred ये आपको कितना गिवन है? 80 तो देखो वॉल्यूम ऑफ़ अल्कोहल तो उससे छेड़छाड़ नहीं की है अल्कोहल जितना है उतना ही है। अल्कोहल कितना है? 27 और टोटल वॉल्यूम पहले 30 था, उसमें आपने y लीटर पानी और मिला दिया तो कितना हो गया? 30 plus y into hundred this is given to you as eighty अब इसको सॉल्व करेंगे तो y आ जाएगा, ठीक है? तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो 2700 hundred equals to thirty plus y into eighty तो देखो ये कितना आएगा? 2700 इक्वल्स टू यहाँ पे कितना आएगा? 2400 प्लस एट्टी वाई तो इसको इधर लाएँगे तो ये हो गया 300 इक्वल्स टू एट्टी वाई तो y आपके पास कितना आ गया? 30 अपॉन एट या फिर आप कह सकते हो इसको 15 अपॉन फोर लीटर्स यानी कितना पानी और हमने ऐड किया? हमने और ऐड किया 15 अपॉन फोर लीटर्स पानी ऐड किया ताकि ये कितना बन जाएगा? 80 परसेंट।